Technology smartphone चैनल में आपका स्वागत है। आप लोगों को जिस फ़ोन का बेसब्री से इंतज़ार था, जैसे फ़ोन में अच्छा प्रोसेसर, एक बेहतरीन कैमरा और ज़बरदस्त डिस्प्ले वाला फ़ोन, जिसमें सभी तरह के गेमिंग हम आसानी से कर सकते हैं, वैसा ही फ़ोन मैं आज पच्चीस हज़ार के रेंज में आप लोगों को बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम अपने लिस्ट में पहले नंबर पर रखे हैं Realme 9 Pro Plus 5G। इसका डिज़ाइन बहुत ही ज़बरदस्त दिया गया है। इसका बैक पैनल ग्लास के साथ आता है, लेकिन बैक पैनल में कलर शिफ्टिंग डिज़ाइन दिया गया है। इस फ़ोन में स्टीरियो स्पीकर और 3.5 mm ऑडियो जैक दिया गया है। इस फ़ोन में मेमोरी कार्ड का सपोर्ट नहीं दिया गया है। इसमें सिर्फ दो सिम ही लगा सकते हैं। पर्सनली मुझको यह पसंद नहीं है। इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट दिया गया है। इस फ़ोन में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा जो सोनी का सेंसर दिया गया है, 8 मेगापिक्सल का ultra wide camera, 2 megapixel का माइक्रो कैमरा दिया गया है। कैमरे से 4K full HD में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया गया है जो सोनी के सेंसर के साथ आता है। इसमें फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस फ़ोन के कैमरे पर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया गया है, जिससे बैक और फ्रंट दोनों कैमरा बहुत ही ज़बरदस्त है। इसमें 6.43 inch full H D plus super AMOLED display punch hole के साथ दिया गया है। इसमें 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 दिया गया है। अब इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें MediaTek Dimensity 920 5G processor दिया गया है। इसमें 5G के 5 बैंड दिए गए हैं। इस फ़ोन में सभी तरह के गेमिंग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसमें 4500 एम एच की बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए 16 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के लिए चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये पे करने होंगे। Technology smartphone चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से technology smartphone चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अगला फ़ोन है Xiaomi 11i। इस फ़ोन में भी बेहतरीन कैमरा और ज़बरदस्त डिस्प्ले दिया गया है। इसका बैक पैनल ग्लास का दिया गया है। इस फ़ोन में I P fifty three rating दिया गया है, जिससे मोबाइल पर हल्के फुल्के पानी गिरने पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसमें dual stereo speaker, I R blaster दिया गया है। इस फ़ोन में एक साथ दो सिम या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है।
इस फ़ोन में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से 4K और फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल कैमरा पंच होल के साथ दिया गया है और इस कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 925G प्रोसेसर दिया गया है। इसमें 5G के आठ बैंड दिए गए हैं। इसमें तीन जीबी तक वर्चुअल रैम बढ़ा सकते हैं। इस फ़ोन में सभी तरह के गेमिंग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसमें 6.67 inch full HD plus super AMOLED display punch hole के साथ दिया गया है। इसमें 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। यह एचडीआर को भी सपोर्ट करता है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 दिया गया है। इस फ़ोन में 5160 एम एच बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए 67 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के लिए चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये पे करने होंगे। अभी हमने पच्चीस हज़ार के रेंज में बेहतरीन डिस्प्ले, बेहतरीन कैमरा और बेहतरीन प्रोसेसर वाला फ़ोन को हमने बताया है। इसमें किसी तरह की गेमिंग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एक हिसाब से कहा जाए यह एक All-Rounder Phone है। आशा करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो Technology Smartphone चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा।